मश्कार विद्यार्तियों आज हम विचार करेंगे सुमित्र अनजन पंत की कविता नोका वियार उसका विचलेशन आज प्रस्तुत करेंगे जिन लाक्षनिक विचेश्ताओं को लेकर ठायवाद का अभिद़ि होता है ये अति शोक्ति नहीं है कि ये विचेश्ताओं पंत जी की नोका वियार कविता में मुर्थ हो गी है थायवाद में पंत के नाम से वस्तुते प्रकर्ति प्रकविता का अर्थ रूड सा हो गया है मिशंदे पंत के यां प्रकर्ति को केंद्रिय भूमिका मिली और पहली बार हिंदी कविता में प्रकर्ति के केंदरिय महत्व को हम संस्कृत कावेदारा से भी आगे बढ़कर पैज़ान सके सामन्त वादिय अभी रूचिया और बजार तंत्रि या तो प्रकर्तिक संद्रे का बजारी करन करती है या फिर प्रकर्ति की सोबा उग्खाने का साधन बनती है जैसा कि आज के प्रिद्रशे में विविन प्रियटन केंदरों की स्तापना के मूल में यही विचारदारा देखी जा सकती है ये सक्तियां मानविय चेतना से प्रकर्ति का निर्वाशन करती है खास कर एसी इस्तिति में जब उन्हें पुंजी का बड़ा इस्तापन मिल जाता है उत्तरादुनिक प्रद्रिशे में बजार तंदर की ये पकड़ अतेदिक द्रिड होगी है और तब ये स्वभावी किये कि मनुस्य अपनी सांस्क्रतिक अस्मिता या अपने स्वत्व के पुन्रवास के लिए कालिदास और सुमित्र अनंदर पंजे से कवियों की तरफ लोटी इस बात पर यदि गोर किया जाए तो ये इस्पस्ट हो जाता है कि पंत के परवर्ति अग्येजी जो शयवाद के रुमानियत के सक्त प्रतिकार करते हुए प्रियोग वादी कावेदारा में गद्यात्मक्ता की बात करते हैं वह भी कालांतर्ण में उत्यों के करण के बढ़ते तरणों में मानवी चेतना के उप्त निर्वासन को देखते हुए असाद्य विणा कविता में प्रकर्टी के प्रती उसी रागात्रों को मोग की तरफ लोड़ते हैं, जिसका वो अपने विरोध कर चुके हैं, इससे और अधिक आगे देखें, तो उत्रादुनिके विविन विदुपों क मानवी अस्मिता के संबंद भयावज सवालों के लिए हुए अरुंधति रोज के उपनियास दी गौड़ और फिस्माल थिंग्स में प्रकर्टी के प्रती, मनुष्य के दाइत्वा और उस दाइत्वा का प्रशा रागात्म का अकर्शन तक अप्रतियासित रूप से ये न प्रते हुए ये याद रखना शोबाविक है कि ये मनुष्य और बजार के बीच के उभर है गंभीर सांस्कृति संकटों के लिए चुनोती पुन अंदाज में देखने की प्रेणा देती है ये उस समय के रचना है जब पंथ जी काला कांकर के राजबहुन में रते हुए श्यांत मन से कावे रचना में सलगन थे निसंदे अपने समय के प्रिप्रेक्शें में ये रचना बहुत जरूरी सवाल ठोड़ जाती है बहुत हस्तक ये सवाल विंग्यात्मक टोन में उबरता है कि जब एक राष्ट प्रादिंता के संकट से जूज रहा था तब पंथ नोका विवार कर रहे थे वस्त होता है प्रकरति के प्रती पंथ के संद्रिय बोद और निराला के संद्रिय बोद के बीच ये इसपस्त विभाद रहे का खिंची जा सकती है निराला जब भी प्रकरति का चित्र उठाते हैं तो प्राए उनके जीवन और जगत के कठो और संगर्श की हल्चल सुनी जा सकती है प्रंतु पंथ में इन चीजों के प्रतियों बेसुद है चायावाद की वेक्तिक चेत्ना पंथ के या ठोस क्रिश्टल के रूप में चमकती है वेक्तिकता आत्मा नुबोती सानुबोती कलपना सीलता सुक्सम चित्र प्यता सुपनिन अनुबोती और कॉमल मंगीमा युगत बासा आती विशेशना है जो पूरु वर्थी धारा के अलग हटकर अपनी पैचान चायावाद के रूप में निर्दिष्ट करती है ये नोका युआर में देखी जा सकती है इस दर्श्टी कोंट चैसे चायावाद की पर्तिनिदी रचना के रूप में माना जा सकता है तापस बाला सी गंगा कल सस्य मुक्षे दिप्ती मुरुद करतल लेरें उर पर कोमल कुंतल गोरे अंगों पर सीहर सीहर लेराता तार तरल सुंदर चंचल अंचल सान इलाम पर उक्त चंद का यदि विश्लेशन के जाए तो पहली बात तो ये है क्यों समय चल रहे नए काव शुयां नाकिए आनदोलन कि खास रूप से प्रकर्ति के अंदु रूप पंच जी प्रकर्ती का मानविकन करते हैं संस्क्रित का वी प्रंपरा में कालिडास के याउं लोटे मैं एक बात साप नजर आते है कि मानो कालिडास को जो कभी राजसामन्ति वातावनस्जास से उर वो रहे वह प्रकर्ति के उनुख दिस्टन का स्वास्तिला भी प्राप्त करता है अंग्रे जी लेक हकुमी बात की जाए तो शेली और किड्स उन्होंने भी उद्यों की क्रांती में संस्कृती डूंड़ते उड़सते दिकाई देते हैं और दूसरी बात ही है कि यह समीकन पं आते तो उसकी एक आईड़ता मने जाएगी बाद के प्रकतिवादी समेधनाओं के रचनाकारों और आलोचनों ने चायवाद के पलाइनवादी गोशित कर दिया था लेकिन ये तो दस्टिकोन हुआ चायवाद को अपनी रचना अत्म अप्रिया अड़ता के तैट इदिस जाचना का मुल्यांगन के दारे तो एक बंद चंद सायवाद की चितर सिलिकी रूप में सुंदर नमुना है उक चंदर में पंजीज ने गंगा की लहरों को कहीं करतल कहीं सुंदर कुंतल और कहीं निलामबर से उकमित करते हैं उकमा का इतना सगन वेगव कालिदास के या दस्की को चुछर होता है इस कविता के अंतिम चंद बंद में कतिपया लोचनों ने कविता को शगन वेचार संगार सा रगता है कि तो आलम बन रूप प्रकर्थी का बनन करते हुए उसे इस प्रकार दासनिक विचारदारा के प्रिश्ट रूम में निश्पन करने के लिए अस्तुवादी चिंतकों का मानना है कि रूमानी श्रोतों से उबरने वाड़े विचार जैसा कि नोका विवार में दस्टिकत है मनुसे के विचारिक सता की किसी मर्म सक्ती का परिचे नहीं देते हैं बलकि कलपना के कुहारों से नियमित और संचालित होते हैं उदान के लि किस काम का है लेकिन फिर भी पेशे के पिछे पूरी दुनिया दोड़ती है इस बात से इसको संदद आ सकता है यही कारण है कि दुनिया के बहुत से आदर्स विचार अवेवारिक भी होते हैं क्योंकि उनकी प्रवक्ता स्वम बोधिक ब्रह्म में जीता है पंत्रे यह यह भी अपेक्सा की जा सकते है कि नोका विवार करते हुए वह प्रकरति के जिस व्यापक और विराण संद्रिय का साखसा अथकार करते हैं प्रांदीर भारत में उसकी क्साई संभावनाओं को चिन्नित करते हैं लेकिन वह ऐसा न करके छायवादी सांचे में रष्यात्म उद्दात मनाती है जो कि उस उद्दाद रातर पर ऐसा उद्दात चिन्तन उबरता है पंत के यहां रचना के संदर में दोनों विचार लगब हो सकते हैं पहला विचार चुकि बात के दिनों में स्वंपंत के नियनुवर करने लगे थे रूमा निस रोतर शूठ ने वाड दूसरे विचार पर यहिसे हम सही माने तोंकि तमाम बार दार्शनिक प्रति अपने में इन इंटर्ख्स होते हैं इतना तो उनके स्थेतावर प्रसंचिन नहीं लगा जा सकता इस दारा सा जग साक्रम सास्वत इस जीमन का उद्गम सास्वत अगति सास्वत संगम वेदिक ऐसे दर्शन को लेकर पूराणिक दर्शन तक अनन्य दासनिक विचाड़ दरों में भी मायवाद और जगत में नस्वरताक का सब्भानाब नंतर स्रष्ठे चक्र का उधान मिलता है जिसका है कि चक्र्षै क्रिक्रिया में स्थ्ये सास्वत है और चक्रिय क्रम में स्रजन और विनास चलता रहता है पंत जी ठीक इसी बात इस कविता में कह रहे है कि जीवन गंगा की धारा की तरह है इस संसार का क्रम उद्गम गती और संगम भी सास्वत है उलेखनी है कि सौंद्री मुलक रशेवादी चेतना में मनुष्य को नस्वर्ता के भई से मुख़ करते हुए जीवन को सास्वत विकास में अपने चेतना के योगदान के प्रती एक प्रकार का आस्वासंग्सा दिया गया है सास्वत है गती सास्वत संगम जहां मायवाद के चलते च्छनवाद इतना हावी हो गया कि मान में चेतना सौंद्री का आस्वादन नहीं कर सके और नहीं जीवन और जगद की जटी में निश्चित मन योगदान कर सके वहां उनके लिए सोंद्रिय परक्रुजान अंतते करमवाद की सीनियती प्रतित होती है पंत को गंगा की लहरों सगा सासवत विलास नबगा सासवत विकास और चंदरमागा सासवत हास को दिएकर जनम मरन के आरपार वीराठ की आदाती है जग जीवन की कंधार चीर जनम मरन के आरपार सासवत जीवन नोका वियार नोका वियार के एड़ वूट में वारा सोंद्रे चितर यहां व्यापकर्थ प्रसार पाकर जीवन नोका में परनिक हो गया है जीवन एक नोकावियार है जैसे नोकावियार के आनम में उत्रकर कि की अपूच सुंधरी में जराता है लेरों से गुंगट में धुक धुक दसमी का निजुद तिरीएक मुक्ब दिखलाता है मुगदा सारु परूप वैसे हर मनुष्य को जीवन रुपी नोकावियार के आन अपने और अपने समाज का अम्रत्वराप्त प्रदान कर सकता है तो यही है कि वो अपने जीवन और जगत के सास्वत विकास को समझे उसमें अपनी शक्रिय बूंभी का नियत करें कविवर सुमित्रा नियन पंथ चायवाद की जिन कवियों में एक है अपने समुची रतना सामर्थे के साथ एक तरफ चायवाद ये कावे अंदर उनका परवर्तन में अपना सयोग देते हैं तो दूसरी तरफ रतना धर्मिता के वेशिष्टे के साथ कलात्मक और भावात्मक दोनों दर्ष्टियों से चायवाद के सिकर प्रतिष्टा में अपना योगदान निश्चित करते हैं पंथ नहीं इस कविता नोका वियार और उनके गुंजन कावे संग्रे गुनी सो बतीस में प्रकाशित हुई ये कविता भाव और इस्तापत्य के दर्ष्टे है चायवा चायवाद हिंदी कावे में मुक्छंदे कर आया और मुक्छंद के अनुरूपी बावों की मुक्ती और छंदों के बीचे खास लोच के दर्ष्टन होते ही नौका वियार में चंद की गतिन रही था और बिम्बो के बीच इस गति सीलता को सारत कुक्रम देखते मुनता है तमस्ट बाला सी गंगा निर्मर सशी मुक्सिद दीपित मुरूद करतल लेरें और पर कॉमल गुंतल पंद जी ने अपने कावे स्रजन को प्रथम चरण में प्रकरती के कॉमल सौंदरे के अनुबती दिखाते हैं इसलिए उनकी वासा में प्रकरती को लेकर सगन्द चित्रों का संयोजन सौभावी के सिल्फ विदान के दिश्टे देखा जाए तो नोका विवार की महता अक्सुन है गंगा को मानविक्रती इतना अनुठा बिंब पंदर जी ने इस कविता में लिया है कि पूरी कविता की महता इस बात में है कि कवि ने नोका विवार संक्सुन में अपने पूरी गतिशीलता में अपने जीवनता को उभार दिया है जैसे को चितरकार नियाई चुन्दर लेंडिस्केप के गतिशील संद्रियों को पूरी नाटियता के साथ पकड़ रहा हो इस कविता के केंदर में गंगा का संद्री वर्णन लेकिन इस वर्णन में इती वरतात मुक्ता नहीं देखने को मिलती गंगा का संद्री वर्णन इ वोका व्यार करते समें गंगा का जो संद्रिय मूर तोड़ता है उसमे एक तपस्वनी वालिका के रूप में वीद बंकी महमुणाद गंगा के संद्रिय का वनन किया गया है प्रकर्थी के प्रती हर्दे में मुफ्ती का उद्गोस करने वाड़ी कविता मानौ बोतिक जीवन म कि सार्थक्ता का संधान भी है समूची कविता अंतिम बंद में एक दार्शनी दर्श्टी से निश्पन होती है ये शिल्प की दर्श्टी से कविता की एक कमी है लेकिन ग्यान रखने इनलाइक बात ये है कि सायावाद के उद्गम के मूल में जीवन और प्रकर्थी के तक सैजी देखा जा सकता है अंतिम बंद में कभी सास्वता का दर्श्टी से का अतिकर्मन करते हुए आधनी कालीन जीजी विशा का प्रमान हो जहां जीवन और जगत का सैज स्विकार ही इस्ट है क्योंकि ये भी का जा सकता है कि कविता समर्थ और सस्वत कलपना की मात्यम से एक रूमानी लोग दर्श्टी करती और एथार्द बाद के और संचन करती है गंगा की धरा साही जीवन और जगत का विलास भी सास्वत है गती और संगम भी सास्वत है यही मानो कविता का संदेश है सास्वता ही किसी दर्श्ट को स्विकार कर लेने से स्विद्य ही नही अर्थात कभी नहीं या आरोप नहीं लगाए जा सकता कि वे सरड़ी करन का सिकार है बल्कि इस हास इस सासवता के प्रतिपादन में जगत और जीवन की वे संभावने वे देमाने जिसके लिए कोई भी सब्वेता संगर्श करती है जैहिं धन्यवाद झाल झाल झाल